आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे एक और एंशिएंट Greek philosopher दर्शन शास्त्री Pythagoras की। अब आप बोलेंगे सर हमने Pythagoras theorem पढ़ी है, ये तो मैथमेटिशियन थे। ऐसा नहीं है, इनको एक दर्शन शास्त्री के रूप में जाना जाता है और इनका जो मेन एरिया था वो फिलोसफी ही था। ग्रीस से आते थे ये और बहुत सारे एंशिएंट Greek philosopher की हमने बात की है। हमने होमर की बात की जो कि एक पोएट थे, ठीक है, जिन्होंने दो एपिक लिखी, इलियाड एंड ओडिसी। हमने बात की एपिक्यूरस की, हमने बात की सोक्रेट्स की, प्लेटो की, एरिस्टोटल की, हेरोडोटस की, और भी बहुत सारे हैं दोस्तों, अब तो मुझे याद भी नहीं है। और आज हम Pythagoras की बात करेंगे। ये फिलोसोफर थे, इनको हमेशा एक फिलोसोफर के नाम से ही जाना जाता है, दर्शन शास्त्री के रूप में ही इनको जाना जाता है। हालांकि इनके जो अचीवमेंट थे वो बहुत थे। इन्होंने ये काफी डाइवर्सिफाइड पर्सनैलिटी थे, जीनियस थे, तो इन्होंने मैथमेटिकल इक्वेशन भी बनाई, लेकिन इन्होंने mathematics का जो डेवलपमेंट था, जो इन्होंने इक्वेशंस दी, वो इसलिए नहीं दी थी कि मैथ्स का विकास हो या फिर कोई मैथ्स एक ब्रांच हो जाए या फिर डेवलपमेंट हो, नहीं, वो सिर्फ इन्होंने यूनिवर्स को समझने के लिए मैथ्स की इक्वेशन दी थी कि कैसे यूनिवर्स को समझा जाए, ठीक है, क्योंकि रिचुअल्स में, परंपराओं में बहुत ज्यादा बिलीव करते थे दोस्तों। तो हम Pythagoras की बात करेंगे, Pythagoras की टीचिंग्स को Pythagoreanism बोला जाता है, उसकी भी बात करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिड अंडरस्कोर ई कनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है, दोनों ही जगह पर चल के पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों तो हमारे पेन ड्राइव कोर्सेज आपके लिए अवेलेबल है, आप जरूर अवेल करिए, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। अब आप मुझे ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं, ये रही मेरी आईडी, यहाँ पे मुझे आप फॉलो कर सकते हैं और जो भी अपडेट्स होती हैं मेरे लेक्चर्स की मैं यहाँ पे डालता रहता हूं। दोस्तों मैंने इतनी बार ग्रीक फिलोसफर्स की बात की है, लेकिन कभी भी ग्रीक एम्पायर के बारे में आपको नहीं बताया है। हालांकि अलेक्जेंडर की बायोग्राफी मैंने रिव्यू किया, आप जरूर देखिएगा। ये है ग्रीक एम्पायर। देखिए कुछ बहुत महान एम्पायर आए हैं, पहले सभ्यताएं आई, सभ्यताओं से निकले एम्पायर, जिसमें ग्रीक एम्पायर जो कि आज से 2000 साल, मतलब तीन चार हजार साल पहले बना था, ठीक है, क्लासिकल एज से शुरू हुआ और ग्रीक एम्पायर की ग्लोरी बहुत ज्यादा थी, ठीक है। और अलेक्जेंडर जब आए, मैसेडोनियन किंग अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर ने सब कुछ अपने कब्जे में कर लिया। अलेक्जेंडर ने एक तरीके से ग्रीक एम्पायर को एक्सपैंड कर दिया और भारत तक आ गया था अलेक्जेंडर। बैटल ऑफ हाइडस्पास पे मेरा पूरा लेक्चर है। एक सिरे से उसने जीतना शुरू किया, लेकिन ग्रीक एम्पायर के साथ साथ एक और बहुत बड़ा एम्पायर चल रहा था जिसको अलेक्जेंडर ने ध्वस्त किया, उसका नाम था पर्शियन एम्पायर। अब पर्शियन एम्पायर के बारे में आपने जरूर सुना होगा, आपने 300 मूवी देखी है कि नहीं? पर्शियन एम्पायर और ग्रीक एम्पायर की हमेशा से लड़ाई चलती रहती थी और पर्शियन एम्पायर ने बहुत ज्यादा कोशिश की कि ग्रीक एम्पायर को हरा दिया जाए। 499 से लेकर 449 बीसी तक पर्शियन एम्पायर और ग्रीक एम्पायर के बीच में बहुत युद्ध हुए, लेकिन एक बार भी पर्शिया ग्रीक को हरा ही नहीं पाया। जर्क्सेस राजा थे ना, battle of Salamis, battle of Plataea लड़ी गई, ये सारी चीजें लड़ी, ये मतलब ये सारे युद्ध लड़े गए, लेकिन ग्रीक एम्पायर हारा नहीं। और अल्टीमेटली अलेक्जेंडर ने उल्टा पर्शियन एम्पायर को ध्वस्त कर दिया और सब कुछ अपने कब्जे में ले लिया।
अलेक्जेंडर की मौत के बाद हम देखते हैं ये एम्पायर उनके गवर्नर्स में बट गया और उसके बाद फिर सेल्यूसिड किंगडम्स की स्टार्ट हो जाती है, जिसको हेलेनिस्टिक पीरियड बोला जाता है। तो भारत तक आ गया था। भारत में भी नॉर्थ वेस्ट, ये आप देख रहे हैं ना, ये पूरा का पूरा एरिया जो है, यहाँ पे अलेक्जेंडर के गवर्नर्स रूल करते थे और बाद में चंद्रगुप्त मौर्य ने मार मार के भगाया इनको, ठीक है। और रोमन एम्पायर भी एक बहुत बड़ा था, रोमन एम्पायर भी हजार सालों तक चला। फिर उसके बाद ऑटोमन एम्पायर, तो ये एम्पायर बहुत बड़े बड़े थे, ठीक है। अब आप प्रेजेंट डे ग्रीस देख लीजिए दोस्तों, ठीक है ना, ये है ग्रीस। वैसे तो ग्रीस एक आर्कीपेल्गो है, बहुत सारे आपको यहाँ पे आइलैंड्स मिलेंगे। ग्रीस एक बहुत ही स्ट्रेटेजिक कंट्री है और ग्रीक, ग्रीक एम्पायर भी इसीलिए इतना फ्लरिश हुआ क्योंकि वो इतना ज्यादा स्ट्रेटेजिक था। देखिए दोस्तों, समुद्र का, सी का जिसको एक्सेस होगा, जहाँ जो देश समुद्र के करीब होगा वो अपने आप ही फ्लरिश करेगा। क्यों? क्योंकि सारे ट्रेड जो है एंशिएंट history को देखें तो समुद्र से ही होते थे, सारा एक्सपोर्ट इंपोर्ट समुद्र से ही तो होगा। तो दोस्तों ये मेडिटरेनियन रीजन बहुत इंपॉर्टेंट था, ठीक है, यहाँ से ही पूरा का पूरा ट्रेड होता था और इधर से आप पूरा एशिया निकल सकते थे, इधर से आप यूरोप निकल सकते थे, और इधर यहाँ पे एगन सी है, इधर आइनियन सी है। तो इसीलिए एंशिएंट ग्रीक एम्पायर इतना ज्यादा फ्लरिश हुआ, बहुत ज्यादा ट्रेड होता था यहाँ पे, ठीक है। और ये आइनियन सी, इसके बगल में आपको जितने भी आइलैंड मिलेंगे इनको आइनियन आइलैंड कहा जाता था, ठीक है। और यहाँ से ही Ionian school of thought develop हुआ। आइनियन सी, ये जो आइनियन आइलैंड्स हैं, यहाँ से बहुत सारे एंशिएंट ग्रीक फिलोसफर्स आए जिन्होंने अपना दर्शन शास्त्र दिया और लोगों को पढ़ाया। अब हम Pythagoras की बात करें तो Pythagoras कहाँ से आए थे? Pythagoras समोस से आए थे। समोसा की तो नहीं याद आ गई <laughs> यहाँ पे समोसे नहीं मिलते थे वैसे, लेकिन ये जो आइलैंड है समोस, यहाँ से Pythagoras निकले थे, ठीक है। और उसके बाद बहुत ट्रैवल किया। Pythagoras का इतिहास बहुत डिस्टॉर्टेड है। Pythagoras अपना इतिहास तो छोड़ के गए नहीं, Pythagoras ने अपनी बायोग्राफी तो लिखी नहीं, तो जो भी हमको अकाउंट्स मिलते हैं Pythagoras के, वो एंशिएंट फिलोसोफर ने कहीं Pythagoras को मेंशन किया है और वहीं से ही हम उठाते हैं कि ये Pythagoras ने बोला, ये Pythagoras की टीचिंग्स है, ठीक है ना। तो ये जो इनकी लाइफ है ये बहुत डिस्प्यूटेड है, ठीक है, लेकिन कुछ कॉमन पॉइंट्स हैं और हम उन्हीं को ही डिस्कस करेंगे। ये तो बिल्कुल पक्की बात है, और वो कॉमन पॉइंट्स ये है दोस्तों कि इनका जन्म, ये तो पक्की बात है कि यहाँ पे ही हुआ था, ग्रीक आइलैंड ऑफ सामोस में, जो कि एगन सी के पास है। ये अभी मैंने आपको बताया। इनके पिताजी जो थे वो वेल्दी थे। एंशिएंट ग्रीस में क्या था कि अगर आप अमीर नहीं है तो आपको कुछ नहीं मिलता था। आपको वहाँ पे भी क्लास का डिवीजन था, तीन क्लासेस थी वहाँ पे, तो आपको पहली क्लास में होना पड़ता था। जितने भी आप एंशिएंट फिलोसफर्स देखेंगे, चाहे वो प्लेटो हो चाहे वो एरिस्टोटल हो, ठीक है, उसमें 90% काफी अमीर होते थे, क्योंकि अमीर थे तभी वो काम कर पाए। अगर अमीर नहीं होते और इस तरीके की बात वो करते, प्रोग्रेसिव आइडियाज की बात करते, तो उनको वहीं निपटा दिया जाता, जैसा सोक्रेट्स के साथ हुआ था, ठीक है।
तो हम यहां पे देखते हैं कि ये भी अमीर थे, इनके पिताजी भी वेल्दी मर्चेंट थे, इसीलिए ये काम जो है आसानी से कर पाए। और जीनियस तो थे ही Pythagoras. हालांकि इनकी जो एंसेस्ट्री है वो डिस्प्यूटेड है और क्लियर नहीं है, लेकिन एक चीज पक्की है कि 570 बीसी के अराउंड इनका जन्म हुआ था और 40 साल के थे तब इन्होंने अपने घर को छोड़ दिया था। 530 बीसी के अराउंड इन्होंने अपने सामोस आइलैंड को छोड़ दिया था और फिर इन्होंने पूरा, पूरी दुनिया ट्रैवल की। यहां पे अगर टीचर्स की बात करें दोस्तों तो Pythagoras के एक टीचर नहीं थे, बहुत सारे टीचर थे, लेकिन जो एक मेन टीचर का नाम आता है ऑर्फियस। बोला जाता है कि जो Pythagoras का एटीट्यूड था, जिस तरीके से ये बोलते थे, जो इनका स्पिरिचुअल एटीट्यूड था, काफी स्पिरिचुअल थे Pythagoras, बहुत ज्यादा स्पिरिचुअल, भगवान में मानते थे। और हम देखते हैं कि, अ, सोल्स में भी मानते थे, आत्मा मरने के बाद क्या होता है उसमें भी Pythagoras. देखिए हिंदू थॉट, ठीक है, हिंदुओं का जो दर्शन शास्त्र है, जो हमारा दर्शन शास्त्र है, सनातनी दर्शन शास्त्र, और ग्रीस में जो फिलोसफी है, ग्रीस का जो दर्शन शास्त्र है, उसमें आपको बहुत ज्यादा सिमिलैरिटीज मिलेंगी। प्लेटो हो, एरिस्टोटल हो, वो भी life after death, life after death मतलब कि जो आत्मा है वो अमर है। और Pythagoras भी यही कह-, कहते थे कि जो आत्मा है वो खाली शरीर बदलती है, शरीर नश्वर है। और यही हिंदुइज्म में भी था दोस्तों, हिंदुइज्म में भी है इनफैक्ट। तो ये आप सिमिलैरिटी देख रहे हैं। और Pythagoras के बारे में यह भी बोला जाता है कि इन्होंने हिंदू सेजेस से भी पढ़ाई की, हिंदू गुरुओं से भी पढ़ाई की। अभी कितना सच है कितना नहीं वो तो पता नहीं, लेकिन ये भी कुछ हिस्टोरियंस ने बोला है। तो अगर इतनी ज्यादा फिलॉसफी मिल रही है तो जाहिर सी बात है कि ज्ञान का अदा, आदान प्रदान होता होगा। जाहिर सी बात है कुछ ग्रीक, अ, फिलोसफर जो है वो भारत आते होंगे और कुछ भारत के उधर जाते होंगे, हो सकता है ऐसा होता हो, लेकिन ये सब रिसर्च का मुद्दा है, रिसर्च का मैटर है, ठीक है। तो ऑर्फियस एक ऐसे टीचर है, वैसे तो है, है, अ, Pythagoras के बहुत सारे टीचर्स थे, लेकिन ऑर्फियस एक ऐसे टीचर है जिन्होंने Pythagoras को पूरा रिफॉर्म किया, ठीक है। उसके बाद Pythagoras इजिप्ट भी गए, इजिप्ट में भी इन्होंने बहुत कुछ सीखा, बहुत सारे टीचर्स से मिले ये, ठीक है, इजिप्शियन प्रीस्ट से मिले ये, उनसे बहुत कुछ सीखा, फिलोसॉफिकल ट्रेडिशन इन्होंने सीखा, आइनियन स्कूल ऑफ थॉट समझा इन्होंने, ठीक है, बहुत कुछ इन्होंने। थेल्स से भी इन, इनके बारे में यह भी बोला जाता है कि थेल्स से भी मिले, और थेल्स उस समय के बहुत बड़े फिलोसोफर, साइंटिस्ट, मैथमेटिशियन, इंजीनियर थे। दोस्तों ये सब अर्ली डेवलपमेंट है, मैथ्स का जो अर्ली डेवलपमेंट है, Pythagoras की क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। Pythagoras एक तरीके से मोटिवेशन थे किसके लिए? एरिस्टोटल के लिए, प्लेटो के लिए, आइजैक न्यूटन के लिए, कॉपरनिकस के लिए, आपके केपलर के लिए। इन सबकी बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है, तो इन सबके लिए मोटिवेशन थे। Pythagoras का वर्क ये अर्लीएस्ट वर्क था साइंस पे, मैथ्स पे, और उस समय तो आप साइंस पे बोल भी नहीं सकते थे। अगर आपने ज्यादा कुछ बोला, आपको मानना है जो अथॉरिटी कह रही है। अगर पृथ्वी चौकोर है तो मानो ये, गोल कहीं से बोल दिया, कहीं से रिसर्च मिल गई तुम्हारी, तो वहीं पे खत्म कर दिया जाता था, बहुत ज्यादा दिक्कत होती थी, ठीक है। लेकिन ग्रीक सोसाइटी, ग्रीक सोसाइटी एक ऐसी सोसाइटी थी जो थोड़ी लिबरल थी, है ना, पूरी तरीके से नहीं, यहां पे भी दिक्कत होती थी, लेकिन लिबरल काफी थी, और जो सोसाइटीज थी वो ऐसी नहीं थी, ठीक है। तो ये चीज थी। फिर ऐसा बोला जाता है कि 530 बीसी के अराउंड जब ये 40 साल के थे, Pythagoras ने अपने घर को छोड़ दिया। और ये भी बोला जाता है कि इसलिए छोड़ा क्योंकि जो रूलर था पॉलीक्रेट्स, वो बहुत ही पागल था, टायरेनिकल रूलर था। Pythagoras तो हमेशा ह्यूमैनिटी की बात करते थे, विजडम ऑफ लव की बात करते थे, ठीक है, कि ऐसे बुद्धिमान बनो कि प्यार फैलाओ हर जगह, जो तुम्हारी नॉलेज है वो इस तरीके से होनी चाहिए कि ह्यूमैनिटी का अल्टीमेटली डेवलपमेंट हो। और उसके बाद Pythagoras इजिप्ट भी गए, इजिप्ट भी ट्रैवल किया और क्रोटॉन भी ट्रैवल किया। क्रोटॉन जो इस समय इटली में है, और उस समय जो इटली के साउथ ईस्टर्न स्टेट्स थे उसको मैग्ना ग्रेशिया, क्योंकि सब ग्रीस के ही अंदर आता था, ठीक है, तो यहां पे ट्रैवल किया। और जब क्रोटॉन में थे ये, तो बहुत बड़े-बड़े लोगों को, बहुत एलीट क्लास को ये एडवाइस देते थे। और ऐसा भी बोला जाता है कि जब Pythagoras बोलते थे या जब Pythagoras पढ़ाते थे तो भीड़ लग जाती थी उनके आसपास, इतना जबरदस्त चार्म था Pythagoras का। अब हम Pythagoreanism की बात कर लेते हैं। Pythagoras ने क्या-क्या किया, इनका क्या-क्या कंट्रीब्यूशन है। फिलोसफी में तो है ही, दर्शन शास्त्र में तो है ही, ठीक है, मेटासाइकोसिस की ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल्स, की आत्मा अजर है अमर है, वो खाली रूप बदलती है, शरीर को बदलेगी, ये Pythagoras का मानना था, ठीक है। Pythagoreanism की बात करें, चलिए मैं आपको बताता हूं, ये बेसिकली दो में डिवाइड है, ठीक है। एक है इसमें अकाउस्मातिकोई या एकोस्मातिकोई, जिसका मतलब है लिसनर्स या फिर ओरल सेइंग्स, इसको ट्रांसलेट जब करते हैं, ये वो थे जो सुनते थे, है ना, और ये वो थे जो इंसान के कैसे एक्शंस होने चाहिए उसको बताते थे, कि इंसान का जीवन कैसा होना चाहिए, उसको क्या करना चाहिए। दूसरे थे दोस्तों मैथमेटिकोई। मैथमेटिकोई की बात करें दोस्तों तो ये लोग साइंस पे बिलीव करते थे, मैथ्स पे बिलीव करते थे। दोनों ही ब्रांच का एम क्या था, दोनों ही जो सेक्ट थे वो यूनिवर्स को ही समझते थे, भगवान है कि नहीं है, कैसे काम कर रहा है उसको समझते थे, लेकिन तरीका अलग-अलग था। पहला जो है वो ह्यूमंस को ज्यादा थोड़ा सा तवज्जो देता था, दूसरा जो है वो साइंस को ज्यादा, साइंटिफिक परस्यूट्स को ज्यादा तवज्जो देता था। मैथमेटिकल इक्वेशन से समझने की कोशिश की जाती थी कि कैसे ये यूनिवर्स काम कर रहा है। फिर म्यूजिक का भी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। Maths and music are the fundamental languages to study universe. अगर आपको यूनिवर्स को समझना है तो या तो मैथ्स से समझेंगे या फिर म्यूजिक से। आपने अक्सर देखा होगा कि जब कहीं कई कई बार ऐसा होता है कि अक्सर सूफी कॉन्सर्ट में या जब भजन गाए जाते हैं तो इतना जो ऑडियंस है वो लीन हो जाती है कि उनको मिस्टिक एक्सपीरियंसेस होते हैं, ठीक है, क्योंकि वो कनेक्ट हो जाते हैं, उनकी जो कॉस्मिक एनर्जी है वो पूरी तरीके से अलाइन हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे Pythagoras ने बोला है कि जो प्लैनेट्स हैं उनको मैथमेटिकली भी कैलकुलेट कर सकते हैं, उनका जो वेरिएशन है, और म्यूजिक से भी हम प्लैनेट से जुड़ सकते हैं, क्योंकि जो सिम्फनी है, जो म्यूजिक की सिम्फनी है वो रेजोनेट करती है, और अगर प्रॉपर सिंक्रोनाइज्ड हो गई, ठीक है, प्रॉपर तरीके से वो रेजोनेट कर गई, तो समझ लीजिए हमारा काम हो गया, हम जुड़ जाएँगे, उस परमात्मा से जुड़ जाएँगे, और हम सब कुछ दिव्य दृष्टि जो होती है ना वो हम पे पड़ जाएगी, जैसा भगवान बुद्ध के साथ हुआ, जैसा स्वामी विवेकानंद के साथ हुआ, ठीक है। ध्यान लगाते गए, पूरी कॉस्मिक एनर्जी अलाइन हो गई, क्योंकि जिस जिस चीजों से फाइव एलिमेंट से जो यूनिवर्स बना है, हम भी तो उसी फाइव एलिमेंट से बने हैं, तो हम कनेक्टेड तो हैं ही हैं। String theory, everyone is connected, ठीक है। तो म्यूजिक भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इस यूनिवर्स को समझने के लिए। एक एक pitch, high pitch, low pitch, ये सब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप और हिंदुओं में भी ऐसी कहावत है कि जिसका गला अच्छा है साक्षात सरस्वती उस गले में बैठती है, ठीक है। तो ये चीज है। अब उसके बाद दोस्तों, जब क्रोटॉन ने साइबेरिस को हराया 510 बीसी के अराउंड, तो Pythagoras के जो फॉलोअर थे, जो Pythagoras को फॉलो करते थे, इधर Pythagoras के फॉलोअर्स थे, ठीक है, और इधर डेमोक्रेसी के कुछ लोग सपोर्ट करते थे, उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट हुई। और ऐसा बोला जाता है कि जहाँ पे पाइथागोरियंस मीट करते थे, इनके हाउसेस को जला दिया जाता था और लोगों को मारा जाता था, जो Pythagoras के फॉलोअर्स थे इनको प्रोसिक्यूट किया जाता था। और ऐसा बोला जाता है कि चार सौ सत्तानवे बीसी के आसपास इनको मार दिया गया। अब यह भी डिस्प्यूटेड है, अब कुछ लोग बोलते हैं कि इनकी नेचुरल डेथ हुई और कुछ लोग बोलते हैं ऐसा शायद नहीं हुआ होगा, तो हम ये कह नहीं सकते कि क्या हुआ, लेकिन ज्यादातर लोगों का मानना है कि यही चीज जो है वो ज्यादा ऑथेंटिकेटेड है, ठीक है ना। तो ये चीज है। उसके बाद दोस्तों मैथमेटिकल इक्वेशंस तो बहुत ज्यादा थी, Pythagoras theorem, Pythagoras theorem तो आपको पता ही है, ठीक है। चलिए मैं आपको बता ही देता हूं, ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, ये है हमारा हाइपोटेन्यूज जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, हाइपोटेन्यूज है जिसको हम सी से डिनोट करेंगे, ठीक है, और ये है हमारा परपेंडिकुलर और ये है हमारा बेस, ठीक है, ये जो बी है ये बेस है, ये हमारा परपेंडिकुलर है, ठीक है। मैं आपको एक और चीज बता देता हूं कि परपेंडिकुलर के सामने वाले को हाइपोटेन्यूज मानते हैं। हाइपोटेन्यूज का जो सिलेक्शन होता है, आप ये मत समझिएगा कि हमेशा इसी को ही हाइपोटेन्यूज माना जाएगा, ये डिपेंड करता है कि परपेंडिकुलर, अगर परपेंडिकुलर यहां है तो सामने वाला हाइपोटेन्यूज होगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से तो Pythagoras theorem क्या कहती है, जो बेस है ट्रिग्नोमेट्री का बेस ही यही है, राइट एंगल ट्रायंगल में Pythagoras theorem क्या कहेगी, वो बोलेगी, ये तो चलिए सी है, मैं आपको बता देता हूं, ये है एच हाइपोटेन्यूज, ये है पी परपेंडिकुलर और ये है बेस, ठीक है। तो ये कहती है h square equal to P square plus B square. अब बहुत लोग ये बोलते हैं क्या ये Pythagoras theorem है यार, और ट्रिग्नोमेट्री दोस्तों, ट्रिग्नोमेट्री का भी बेस यही है, है ना। साइन थीटा इक्वल टू क्या होता है, याद है कि नहीं, सब भूल गए? पी अपॉन एच यानी कि ये रेशियो है। ट्रिग्नोमेट्री क्या है? ये बेसिकली रेशियोज है, राइट एंगल ट्रायंगल का एक ट्रायंगल का रेशियो होती है, ठीक है, और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ट्रिग्नोमेट्री के बिना तो मैथ्स ही नहीं चलनी है, ठीक है। कॉस थीटा क्या होता है? बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, ठीक है। टैन थीटा क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक है। छह ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है वैसे। चलिए मैं मैथ्स यहां पे नहीं पढ़ाऊंगा। अब बहुत लोग क्या बोलते हैं कि यार ट्रिग्नोमेट्री है, कैलकुलस है, इनका यूज क्या है? कोई यूज तो है नहीं, जबरदस्ती हम लोग पढ़ रहे हैं। आपने अक्सर देखा होगा, अक्सर स्टैंड अप कॉमेडी में भी मैंने कई बार सुना है, अरे मेरे भाई महान इंसानों, जो तुम अपने हाथ में मोबाइल चला रहे हो, जो तुम्हारे घर में टीवी चल रहा है, जो टाउन्स का कंस्ट्रक्शन हो रहा है, शहर पे शहर बनाए जा रहे हैं, वो बिना कैलकुलस और बिना ट्रिग्नोमेट्री के हो ही नहीं सकता। जो मॉडर्न साइंस डेवलप कर रही है वो ट्रिग्नोमेट्री की वजह से कर रही है। जो क्वांटम फिजिक्स डेवलप कर रही है, जिसकी वजह से जो महंगे महंगे मोबाइल हमारे हाथ में है, जिसकी वजह से सुपर कंप्यूटिंग है, जिसकी वजह से बुलेट ट्रेन चल रही है, वो सब ट्रिग्नोमेट्री की वजह से है, वो सब Pythagoras theorem की वजह से है, ठीक है। और कैलकुलस तो इतना इंपॉर्टेंट है, उसके बिना तो इंटीग्रेशन ही नहीं होगा। Large scale integration, medium scale, small scale integration जो चिप में होता है, सब मैथ्स है। कंप्यूटर साइंस पूरा मैथ्स से ही तो निकाली गई है ना। तो अगली बार अगर आपसे ये बोले तो ये बता देना कि, कि इसके बिना, मैथ्स के बिना कुछ चलना ही नहीं है। मैथ्स के बिना पे ही डेवलपमेंट है, और मैथ्स के बिना पे ही इक्वेशन से ही हमने पूरे यूनिवर्स को समझा है। और मैथ्स बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इंसान के पूरे जीवन को मैथमेटिकली कैलकुलेट किया जा सकता है, क्या आपको पता है? और उसको समझा जा सकता है क्या है। इनफैक्ट इंसान के जीवन तो छोड़िए, फ्यूचर को भी मैथमेटिकली कैलकुलेट किया जा सकता है, जिसको एस्ट्रोलॉजी बोला जाता है। तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है मैथ्स, है ना। तो ये Pythagoras theorem जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, नाइन्थ में, मतलब ये तो वैसे तो बहुत पहले से ही, लेकिन नाइन्थ में जब ट्रिग्नोमेट्री आती है, मेन यूज इसका ट्रिग्नोमेट्री में ही होता है, सबसे मेन यूज, ठीक है, कि अलग अलग एंगल्स को कैसे किया जाए। तो ये Pythagoras theorem, तो Pythagoras ने ये इसलिए नहीं सोचा था कि मैथ्स को डेवलप करना है, डेवलपमेंट, Pythagoras को खाली यूनिवर्स समझना था और बस इसीलिए इन्होंने Pythagoras theorem बना दी। लेकिन अब Pythagoras theorem का यूज जो है वो हर जगह होता है। तो ये Pythagoras पे दोस्तों लेक्चर, तो आई होप आपको ये पसंद आया होगा। Pythagoras ने अपने जीवन में बहुत कुछ किया, मैथ्स हो गया, ज्योग्राफी को भी समझाया। अच्छा हाँ, ये तो मैं बताना ही भूल गया। अच्छा, ज्योग्राफी को भी समझाया, ठीक है। फाइव क्लाइमेटिक जोन्स को भी, ये भी जो श्रेय है ये भी Pythagoras को जाता है। हमारा जो, हमारी जो पूरी धरती है वो पांच क्लाइमेटिक जोन्स में डिवाइड है। जीसी लियोंग पढ़ी कि नहीं अभी तक, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं? कौन कौन से? ये है हमारी धरती, ये है हमारा पूरा का पूरा इक्वेटर, ठीक है। सबसे पहले हमारा ये नॉर्थ में नॉर्थ फ्रिजिड जोन आता है, जिसमें आर्कटिक और नॉर्थ पोल आता है।
दूसरा आप थोड़ा सा और नीचे आ जाइए, ठीक है, अब एग्जैक्ट तो मैं नहीं बता पाऊंगा, जिसको नॉर्थ टेम्परेट जोन बोलते हैं, जिसमें ट्रॉपिक ऑफ कैंसर आता है। थोड़ा सा और नीचे आ जाइए दोस्तों, फिर यहां पे टॉरिड जोन आ जाता है, ट्रॉपिक ऑफ केप्रिकॉर्न। उसके बाद फिर ये साउथ, ये इक्वेटर से आप नीचे आइए, फिर साउथ टेम्परेट जोन, फिर उसके बाद साउथ फ्रिजिड जोन जिसमें एंटार्क्टिका और साउथ पोल आता है। तो ये पांच क्लाइमेटिक जोन पे ही तो हम पूरी धरती को डिवाइड करके अलग-अलग देशों को स्टडी करते हैं, उनकी ज्योग्राफी को स्टडी करते हैं। तो वो भी जो पूरा श्रेय है वो पूरा क्रेडिट Pythagoras को जाता है, ठीक है। इन्होंने ही ग्लोब को पांच क्लाइमेटिक जोन्स में डिवाइड किया और इनका जो काम था वो आने वाले साइंटिस्ट जोहानेस केपलर, जिनकी बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है, केपलर लॉस बहुत ही इंपॉर्टेंट, आइजैक न्यूटन इनकी भी बायोग्राफी रिव्यू है, कॉपरनिकस इनकी भी बायोग्राफी रिव्यू है, ठीक है। ये बहुत ही जो Pythagoras का काम था एस्ट्रोनॉमी में, जो इनका जबरदस्त डेवलपमेंट था, वो बात के जो आने वाले साइंटिस्ट हैं उन्होंने उठाया फिर इनका काम, ठीक है। तो ये कहानी थी Pythagoras की। आई होप आपको पसंद आई होगी। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे सिद्धांत अग्निहोत्री साइन।